जैहिंद प्यारे साथी उस वीडियो में बात करने वाले हैं CRPF Head Constable Ministry की रिजल्ट डेट के वारे में कि CRPF HCM का रिजल्ट आपका कब तक जारी होगा आप सभी जानते हैं कि लवग दस दिन पहले यानि कि 15 अपरेल को मैंने आप सभी के लिए एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप सभी को बताया था कि अगले तीन से चार दिन के अंदर आपके रिजल्ट जारी हो जाएगा तो ऐसे मैं candidate कहा रहे हैं कि वही result का क्या हुआ तो देखिए जो भी information आपको दी गई थी वो authentic information थी इसका prove भी इस वीडियो में आप सभी को मिल जागा कि किस बहाँ पे मैंने वो आपको information दी थी और कोई भी information अगर आपको दी जाती है तो वो 100% authentic होती है चीज़ों में बद सब्सक्राइब होई है वह भी आप सभी को अभी बेद प्रूफ मिलने वाला है तो वीडियो को आप लास तक ध्यान से जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी information मिल पाए और वीडियो पसंद रहे तो वीडियो को like share करके चैनल को subscribe कर लें और वे like पर प्रेस कर लें ताकि future में आने वाली update कर notification आपको सबसे पहले मिलता रहे अब चलते हैं आपकी update की तरफ तो देखें जैसा कि आप सभी जानती है कि CRPF की भरती बहुत fast तरीके से चल रही है HECM बाली लेकिन बीच में कहीं न कहीं थोड़ा बहुत disturbance होता रहता जिसकी वाज़े से थोड़ी ले तीन से चार दिन के अंदर आपका जो result होगा वो declare हो जाएगा और यहां पर मैंने आपको बताया था कि first मैं इससे आपकी जो typing होगी वो start हो जाएगी तो यहां पर कुछ बच्चे देखें जो believe करते हैं उनके लिए किसी proof की जरूद नहीं है लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो believe तो करते हैं लेकिन फिर भी होने कई डाउट होने लग जाता है कि मैंने कहीं रेंडमले आपको ऐसे ही information तो ना दे दी लेकिन बढ़ मैं आपको बता दू कि कोई अगर information नहीं होगी अगर authentic proof नहीं होगा तो मैं आपको कोई information नहीं दूँगा proof होता है तब आपको अपडेट देता हूं इसके लिए आप सभी देख सकते हैं स्क्रीन पर मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह notice है जो की signal भेज़ा गया था सभी जो भी group है उसका schedule confirm हो चुका है इसके बाद ही जब मुझे confirm हुआ वहां से बताया गया कि कभी भी आपका रजल्ट डेक्लियर हो सकता है सारी चीजह अल्मोस्स कंप्लीट हो गई है टाइपिंग की डेट वगरा schedule पूरा कंप्लीट है तभी मैंना आपको यह information दीती है जिसमें आप देख सकते हैं यहां पर direct recruitment for post of ASI steno and head constable ministerial 2022 DIG recruitment dated by letter number यहां पर दिया गया dated 15-30-2023 has assigned the responsibility to this group center for conducting of typing stenography test for the post of ASI steno and head constable ministerial 2022 scheduled to be held during first week of May 2023 तो यहां पर आप देख सकते हैं मैं आप सभी को clear उस वीडियो में बोला था कि आपका जो result delay हुआ है उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन है कि आपके head constable ministerial और यह आता ही steno का एक साथ result जारी करके दोनों की जो typing की process है उसमें आपका steno होना है इसमें notification निकलाता है वो एक साथ चल सकें तो इसी की वाज़े से यहां पर आप देख सकते हैं कि clear यहां पर बोला गया है ग्रूप center को यह notice बेजा गया है कि आपको typing and stenography test करवाने की जिम्मेदारी दी जाती है for the post of ESIN आपकी head constable ministerial 2022 तो जब यह notification मुझे पंदर चार 2022 2023 को मिला और वहां से यह भी information होगा कि तीन से चार दिन के इंदर रिजल्ट आपका declarer हो जाएगा तो मैंना आपको information deliver की थी तो इसी के विहाब पर इंफॉर्मेशन आपको दी गई थी अभी भी मैं आपको कह रहा हूं कि देखो आपको result कभी भी जारी हो सकता है CRPF की तरफ से सारी चीज़े complete हैं खालांकि अभी जो थोड़ा बहुत process का फरक पड़ेगा वह ऐसा CGD constable की भरती के वज़े से हो सकता है कि थोड़ा बहुत impact पड़े लेकिन अभी भी जो भी information हो उसके according यह है कि अभी आपका जो यह examination होना है वो आपका first week of May ठीक है इसी में अभी आपका schedule है इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है अगर बदलाव होता है तो आपको बता दिया जाएगा यानि कि आप यह मान के चले कि हो सकता है कि आपका जो admit card होगा वो चार या पांस दिन पहले ही आपको मिलेगा और उससे दो दिन पहले हो सकता है है आपका result declare हो यानि कि पूरा जो process होगा विदिन है यहां पर complete हो जाएगा तो इसलिए HCM और ASI stano वाले दोनों बच्चे तैयार रहे हैं आपका result कभी भी declare हो सकता है notice आपके सामने है पूरी information आपके सामने है कोई भी गलत information आपको नहीं दी गई थी मैं सिर्फ इंतिजार कर रहा था कि result declare हो जाए तो जादा अच्छा है बट यहां पर हुआ यह कि result declare ही नहीं हुआ तो finally मुझे आपके लिए वीडियो बनानी पड़ी और आप सभी को यह बताना पड़ रहा है कि इस वज़े से आपका यह पूरा process लो चल रहा है बाकी चीजें आपकी सामने हैं त देंगे नेक्स वीडियो में तो थैंक यू फो वाचिंग जय हिंग जय वारत